हेलो दोस्तों, welcome to the game of stock channel. अपनी ट्रेडिंग बिगिनिंग स्टेज पर हम different types of trading strategy price action सीखते हैं, जिनमें से एक होता है breakout trading, जिसमें support and resistance, chart pattern, breakout या ब्रेकडाउन पर हम ट्रेड लेते हैं। But 50% percent of the time हम जिस ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन पर ट्रेड लेते हैं वो फॉल्स होते हैं, जहां हमारा स्टॉप लॉस हिट होते हैं। तो जब भी रेसिस्टेंट लेवल को हिट करता है तो हमें लगता है यहाँ पे बुलिश मोमेंटम है, हम यहाँ पे बाई कर लेते हैं। और जब भी हमारा ट्रेड पे एंट्री हो जाता है, मार्केट दो या तीन कैंडल ऊपर जाके फिर मार्केट नीचे आ जाता है। इवन कभी-कभी नेक्स्ट कैंडल नहीं हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाता है। सेम जब सपोर्ट ब्रेक करता है और हम यहाँ पे शॉर्ट या सेल करते हैं और हम जैसे ही यहाँ पे ट्रेड पे एंटर होते हैं वैसे ही मार्केट ऊपर चला जाता है और हमारा स्टॉप लॉस हिट करवा देता है। पर ये तो ठीक था, लेकिन हम प्राइस एक्शन के दौरान हम जिन Chart pattern को सीखते हैं, bullish chart pattern, bearish chart pattern, वो ब्रेकआउट पर क्यों फेल हो जाते हैं? वेल, आज की इस वीडियो पे हम इन टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे और समझेंगे कि फेक ब्रेकआउट को हम कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो आइए एग्जांपल की हेल्प से समझते हैं। आइए समझते हैं कैसे प्राइस एक्शन को देख के हम पता लगा सकते हैं ये ब्रेकआउट फॉल्स है या जेन्युइन। इसे एग्जांपल की हेल्प से समझते हैं। Let suppose ये हमारा रेसिस्टेंस लेवल है, क्योंकि प्राइस इस लेवल को हिट करता है फिर वहीं से रिवर्स हो जाता है। नेक्स्ट प्राइस नीचे से ऊपर आ जाता है, बड़ी ग्रीन कैंडल के साथ इस रेसिस्टेंस लेवल को तोड़ के ऊपर जाता है। अब आप बताइए ये ब्रेकआउट ऊपर सस्टेन करेगा या नहीं करेगा? The answer is कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता है। पर आप अगर चीज़ों को लॉजिकली देखोगे तो आपको समझ में आएगा। लेट सपोज हम यहाँ पे बाय करते हैं तो हम प्रॉफिट कहाँ पे बुक करते हैं? जनरली हम हमारा प्रॉफिट नियर की लेवल पर बुक करते हैं और इस एग्जांपल पर रेसिस्टेंट लेवल हमारा की लेवल होगा। जैसे हमारा प्रॉफिट लेवल रेसिस्टेंट लेवल पर, ऐसे ही बाकी लोगों का भी यहाँ पे प्रॉफिट टारगेट होगा। तो जैसे ही ये इस रेसिस्टेंट लेवल पर प्राइस आएगा, यहाँ पे सारा लोग प्रॉफिट बुक करेंगे जिन्होंने यहाँ बाई किया होगा। तो इस सिचुएशन में अगर रेसिस्टेंट लेवल को एक दो कैंडल ब्रेक भी कर देते हैं तो हमें यहाँ पे ट्रेड को अवॉइड करना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट, हाँ, अगर यहाँ पे प्राइस करेक्शन के बाद ब्रेकआउट देते हैं या फिर कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट देते हैं तो हम यहाँ पे बाई कर सकते हैं। अब इसके पीछे की लॉजिक समझिए। प्राइस नीचे से ऊपर आते हैं और रेसिस्टेंट लेवल पर कंसोलिडेशन करते हैं, इसका मतलब पुरानी बायर यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर रहे हैं जिन्होंने यहाँ पे बाई किया होगा, और नए बायर यहाँ पे एंट्री हो रहे हैं। अब देखिए प्राइस यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है, मतलब बायर्स यहाँ पे स्ट्रॉन्ग है जो कि हाई प्राइस पर भी बाई करने के लिए तैयार है। अगर यहाँ पे बायर्स स्ट्रॉन्ग नहीं होते तो प्राइस यहाँ पे कंसोलिडेट नहीं करते, प्राइस यूजुअली नीचे चले आते। तो चलिए कुछ एग्जाम्पल को समझते हैं। यहाँ पे देखिए हमारे पास एक रेसिस्टेंट लेवल है, प्राइस इस लेवल को अप्रोच करते हैं, कुछ देर यहाँ पे कंसोलिडेट करते हैं, फिर यहाँ पे ब्रेकआउट देते हैं, एज ए रिजल्ट प्राइस ऊपर सस्टेन करते हैं। लेकिन हमें इस बीच कई ट्रेड नहीं लेना है। हम इस वीडियो में आगे जो सीखेंगे हम इन सबको कंबाइन करके ट्रेड लेना सीखेंगे। जो beginners है उनको इन ब्रेकआउट्स पर ट्रेड नहीं लेना चाहिए, उनको एक पुल बैक या फिर एक छोटा सा रिटेस्ट के लिए वेट करना चाहिए। देन candlestick pattern या फॉर्मेशन को देखकर उनको ट्रेड लेना चाहिए। पर अगर आप फिर भी इन ब्रेकआउट्स पर ट्रेड लेना चाहते हो तो हमें इन सब कंडीशन को अप्लाई करने के बाद अब हमें कुछ इंडिकेटर की Confirmation चाहिए, लाइक वॉल्यूम और आरएसआई। वॉल्यूम का साथ कैसे Confirmation लेना है पहले वो समझते हैं। यहाँ आप देख सकते हो हमारे पास एक रेसिस्टेंस लेवल है, प्राइस उस लेवल को अप्रोच करते हैं, कुछ देर कंसोलिडेशन करते हैं, फिर ब्रेकआउट देते हैं। नेक्स्ट ब्रेकआउट कैंडल की वॉल्यूम चेक करना है। अगर ब्रेकआउट कैंडल की वॉल्यूम हाई है तो हम यहाँ पे बाई कर सकते हैं। हाई वॉल्यूम का मतलब उस कैंडल की वॉल्यूम अपनी प्रीवियस कैंडल की वॉल्यूम एवरेज वॉल्यूम से हाई है तो हम उसे हाई वॉल्यूम बोलते हैं। और एक बात याद रखिएगा, जो ब्रेकआउट कैंडल है उसके अपर विक ज़्यादा लंबी नहीं होनी चाहिए। जिस कैंडल की अपर विक ज़्यादा लंबी है वो एक सेलिंग प्रेशर इंडिकेट करता है, चाहे वो ग्रीन हो या रेड हो। दूसरा एग्जाम्पल यहाँ आप देख सकते हो हमारे पास एक सपोर्ट लेवल है, प्राइस इस लेवल को अप्रोच करते हैं, कुछ देर यहाँ पे कंसोलिडेशन करते हैं, फाइनली एक रेड कैंडल हमारी सपोर्ट लेवल को ब्रेक कर देता है। अब हमें इस रेड कैंडल की वॉल्यूम को चेक करना है। अगर ब्रेकआउट कैंडल की वॉल्यूम हाई है तो हम यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं, लेकिन याद रखिएगा जो ब्रेकआउट कैंडल है उसकी लोअर विक ज़्यादा लंबी नहीं होनी चाहिए। नाउ आप समझते हैं आरएसआई को ब्रेकआउट के लिए कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए हम आरएसआई डाइवर्जेंस को देखेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ आप देख सकते हैं हमारे पास एक रेसिस्टेंस लेवल है, प्राइस इस लेवल को अप्रोच करते हैं फिर ब्रेक करता है। अब हमें यहाँ पे आरएसआई को देखना है। अगर आरएसआई नेगेटिव डाइवर्जेंस में है तो हमें यहाँ पे ट्रेड नहीं लेना है। जैसे कि आप देख सकते हो अगर हम इस लाइन से उस लाइन तक एक लाइन ड्रॉ करें तो आपको देखने को मिलेगा प्राइस ऊपर जा रहा है, बट वही सेम आरएसआई को भी सेम पॉइंट से सेम पॉइंट तक एक लाइन ड्रॉ करें कुछ इस प्रकार आपको देखेगा आरएसआई नीचे जा रहा है, मतलब यहाँ पे आरएसआई नेगेटिव डाइवर्जेंस हो रहा है, मतलब आरएसआई इस ब्रेकआउट पे सपोर्ट नहीं कर रहा है, इसलिए हम यहाँ पे ट्रेड नहीं लेंगे। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे पास एक सपोर्ट लेवल है, प्राइस इस लेवल को अप्रोच करते हैं फिर ब्रेकआउट देते हैं। अब ब्रेकआउट के समय हमें आरएसआई को भी देखना है। अगर सपोर्ट लेवल ब्रेकआउट पर हमें आरएसआई पे भी डाइवर्सन देखने को मिलता है तो हम यहाँ पे ट्रेड नहीं लेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो प्राइस नीचे आ रहा है और आरएसआई ऊपर जा रहा है, मतलब अभी इस ब्रेकआउट पे आरएसआई सपोर्ट नहीं कर रहा है, मतलब आरएसआई डाइवर्जेंस हो रहा है, इसलिए हम यहाँ पे ट्रेड नहीं लेंगे। सेम Chart pattern की ब्रेकआउट पे आप वॉल्यूम का भी यूज़ कर सकते हो। अगर ब्रेकआउट के दौरान वॉल्यूम हाई है तो हम यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं। सो आई होप इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला है। अगर इस वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं किसी और एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए best of luck your stock journey.